हेलो, hasan law study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं भारतीय दण्ड संहिता की धारा -146 में परिभाषित बल्वा के विषय में। इस वीडियो में हम आपको उसकी परिभाषा, तत्व और दंड के बारे में बताएंगे। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, नीचे रेड बटन दबाएं, बिल्कुल निःशुल्क है। मेरी इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। जब विधि विरुद्ध जमाव विधि विरुद्ध जमाव हिंसा का रूप ले लेता है तो ये बलवे में परिवर्तित हो जाता है, तो कहा जाता है ये बल्वा की परिभाषा में आ जाएगा। और जो भारतीय दण्ड संहिता की परिभाषा है वो कुछ इस प्रकार है। जब किसी विधि विरुद्ध जमाव के द्वारा या उसके किसी सदस्य द्वारा जमाव के समान उद्देश्य को अग्रसर करने में बल या हिंसा का प्रयोग किया जाता है तो बल्वा कहा जाता है। ऐसे जमाव का हर एक सदस्य बलवा करने के अपराध का दोषी माना जाता है। ये भारतीय दण्ड संहिता में इस तरह की कुछ परिभाषा दी गई है। बलवा के आवश्यक तत्व देखिए। नंबर एक, पाँच या पाँच से अधिक व्यक्ति द्वारा विधि विरुद्ध जमाव का गठन किया जाता है। इसमें पाँच या पाँच से अधिक व्यक्ति होंगे और एक किसी भी अपराध का गठन करेंगे। दूसरा, इसमें सभी का जो सामान्य उद्देश्य होना चाहिए, सभी का सामान्य उद्देश्य हो। नंबर तीन, विधि विरुद्ध जमाव या उसके किसी सदस्य द्वारा हिंसा या बल का प्रयोग होना चाहिए। इसमें जो मेन बात है वो बल का प्रयोग होना चाहिए। बल का प्रयोग अगर नहीं होगा तो वो विधि विरुद्ध जमाव माना जाएगा, और बल का प्रयोग हुआ है तो ये बलवा माना जाएगा। और चौथा है कि वो जो उद्देश्य था सबका उसे अग्रसर किया जाए। अब इसमें हिंसा शब्द का प्रयोग किया गया है तो हिंसा के अंतर्गत संपत्ति के प्रति हिंसा भी सम्मिलित है। बलवा में बल का प्रयोग कितनी भी अल्प मात्रा में किया जाए वो अपराध के कारित करने के लिए पर्याप्त माना जाएगा। दंड, दंड का जो प्रावधान है इसमें किसी भांति का, किसी भांति का कारावास, यहाँ पर किसी भांति से मतलब है कठोर कारावास या साधारण कारावास, तो किसी भांति कारावास जिसकी अवधि दो वर्ष होगी और जुर्माने से, मतलब या जुर्माने से या जुर्माने से या दोनों से दंडित किया जाएगा। भारतीय दण्ड संहिता की धारा -148 ये कह रही है कि यदि बलवा घातक आयुध से, मतलब खतरनाक साधनों से, हथियारों से सुसज्जित होकर किया है तो दंड वहाँ पर तीन वर्ष का होगा। किसी भांति का कारावास यानी कठोर या सादा कारावास या जुर्माना या दोनों से दंडित किया जाएगा। आज की इस वीडियो में मैंने चर्चा की बलवा के बारे में और उसके दंड के बारे में तत्व भी बताए। अब मिलते हैं अगले वीडियो में।